Hello everyone, I am Trupti, welcome to NPC and बच्चा chapter three motion in straight line में आज का हमारा टॉपिक होगा motion of an object under free fall. Okay, motion के बारे में हमने स्टडी किया है। मोशन क्या होता है? Motion is the change in position with time. ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन में चेंज करना विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। अगर कोई बॉडी पॉइंट ए पर है, ठीक है, उसे बी पर ले जाना है तो आप चेंज करेंगे, पोजीशन को चेंज करेंगे, बट टाइम के अकॉर्डिंग। ठीक है, उसमें कुछ टाइम भी लगेगा। सो आ, किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन में चेंज करना with respect to time, that is called motion. Okay, motion इतना होता है, ये हमने स्टडी किया, ठीक है। बट इस मोशन में, इस वर्ड में free fall term, new term free fall add हो जाए तो वो मोशन किस तरह से होगा और उसमें क्या-क्या कंडीशंस होंगी, इक्वेशंस कैसे बनेगी, जो हमने kinematic equation पढ़ी है लास्ट लेक्चर में, वो इक्वेशंस free fall की कंडीशन में कैसे डिराइव होंगी, ठीक है, वो आज हम लेक्चर में सीखेंगे। ठीक है, आज के लेक्चर में आपको free fall word का मीनिंग समझ में आ जाएगा। क्लियर? चलिए, सो, uh, सबसे पहले आप किसी भी ऑब्जेक्ट को, ठीक है, यहाँ से आप क्या करें, ये आपका अर्थ है, ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट को आपको अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो करना है। ठीक है, आपने एक सपोज बॉल ले लिया, बॉल को आपने अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो किया, ठीक है, तो क्या होगा, तो ये होगा कि वो एक टाइम पे वापस रिटर्न बैक हो जाएगा अर्थ पे। ठीक है, आप अदर बॉल लें या अदर ऑब्जेक्ट, कोई दूसरा ऑब्जेक्ट ले लें, उसे भी आपने थ्रो किया अपवर्ड डायरेक्शन में, अगेन वो फॉल होगा, ठीक है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो इसका मतलब ये क्या है कि अर्थ जो है वो हर एक ऑब्जेक्ट पे एक acceleration या एक फोर्स क्रिएट कर रही है, ठीक है, अपने तरफ अट्रैक्ट कर रही है। हर एक ऑब्जेक्ट जो कि आप अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो करते हैं वो एक टाइम पे वापस क्या हो जाता है, डाउनवर्ड आ जाता है। ठीक है, मत-, मतलब अर्थ के सरफेस पे अगेन वो आ जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि अर्थ जो है वो हर एक ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है। ठीक है, मीन्स अर्थ के ग्रेविटेशन के कारण ऑब्जेक्ट जो है वो एक्सेलरेट होता है अर्थ की तरफ। ठीक है, ये आपका जो बॉल है ये यहाँ पर गया एक पर्टिकुलर पोजीशन पे, ठीक है, अपवर्ड डायरेक्शन में, और वो उस पोजीशन पर जाकर रिटर्न बैक हो गया और अगेन अर्थ पे आया। मीन्स जो इसका जो acceleration है, ठीक है, इसका acceleration है जो अर्थ की तरफ, अर्थ के ग्रेविटेशन पावर की तरफ होता है, उस acceleration को बोलते हैं acceleration due to gravity. ठीक है, मीन्स अर्थ की ग्रेविटी के कारण कोई ऑब्जेक्ट डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक पर्टिकुलर acceleration से आ जाए, उसे बोलते हैं आप acceleration due to gravity. और इससे हम जनरली जी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? जी लेटर से। ओके, अब इस जी का जो वैल्यू है वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे, डिफरेंट हाइट पे और डेप्थ के हिसाब से चेंज होता है। बट हम जो free fall की कंडीशन में जो एप्लीकेशंस करेंगे, जो प्रॉब्लम्स करेंगे, वो क्या करेंगे, एक अर्थ से इतना ज़्यादा distance नहीं होगी, ठीक है, उतना ज़्यादा distance नहीं होगी, इसीलिए हम जी की वैल्यू को कांस्टेंट रखते हैं, ठीक है। मीन्स हमारे सभी प्रॉब्लम्स में जी क्या है, कांस्टेंट, या फिर हम इसे यूनिफॉर्म भी बोल सकते हैं, ठीक है, यूनिफॉर्म। ओके, अब जब हमारा ऑब्जेक्ट किसी पर्टिकुलर पोजीशन से बैक होके डाउनवर्ड डायरेक्शन में आता है तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आने के दौरान इस पर एयर रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट होता है, ठीक है। मीन्स एयर के जो पार्टिकल्स है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को रेजिस्ट करते हैं, ठीक है। अगर आप एयर के पार्टिकल्स भी ऐड कर दें तो ऑब्जेक्ट का जो मोशन है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्लाइट चेंज हो जाता है, ठीक है। ऑब्जेक्ट की velocity में फिर चेंज होता है, acceleration में चेंज होता है। तो हम हमारे सारी प्रॉब्लम्स में ये कंसीडर करेंगे कि यहाँ एयर रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट है, ठीक है। जब एयर रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट हो और कोई बॉडी किसी सरफेस से थ्रो हो एंड अगेन वो बैक हो जाए डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो उस मोशन को बोलते हैं free fall, ठीक है। Motion under a free fall, clear है। चलिए अब हमने जो जी की वैल्यू है वो कांस्टेंट रखी है, मीन्स यूनिफॉर्म रखी है, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू है वो समटाइम्स 9.8 होती है, ठीक है, मीटर पर सेकेंड। बट हमारे जो प्रॉब्लम्स हैं उनमें कैलकुलेशन इजी हो जाए इसलिए हम टेन नाइन पॉइंट एट के प्लेस पे approx 10 metre per second square values put करेंगे, ठीक है, सभी प्रॉब्लम्स में। या फिर आपको प्रॉब्लम्स में क्वेश्चंस में दिया होगा जी की वैल्यू, ओके। ये आपका कांस्टेंट है क्योंकि हम अर्थ के सरफेस से ज़्यादा distance नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो हर प्लेस पे, अर्थ के हर प्लेस पे हमको वैल्यू कांस्टेंट, जी की वैल्यू कांस्टेंट लेना है, ठीक है। And that is 10 metre per second या 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्लियर। हमने थ्री kinematic इक्वेशंस पढ़े हैं, ठीक है। क्या है वो equations? That is first equation है आपका v is equals to u plus a t, ठीक है। S is equals to u t plus half a t square, okay, and v square is equals to u square plus two a s. ये थ्री इक्वेशंस हमने पढ़े। अब आप इन थ्री इक्वेशंस में मुझे वेक्टर quantities बता सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या क्या वेक्टर quantities हैं, तो आप बोलेंगे इसमें v vector है, ठीक है, मतलब velocity vector है, velocity की एक पर्टिकुलर डायरेक्शन लेना है, ठीक है। U velocity है, ठीक है, अगेन velocity है। ये क्या है, a acceleration and s, s is the displacement. तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट quantities हैं वो quantities इस इन इक्वेशंस में क्या है, वेक्टर्स हैं, ठीक है। वेक्टर है इन द सेंस इनका पर्टिकुलर एक डायरेक्शन है।
तो हम अर्थ के सरफेस से अपवर्ड और डाउनवर्ड जो डायरेक्शंस लेंगे उन्हें कैसे डिसाइड करें कि पॉजिटिव है या नेगेटिव। क्यों? क्योंकि हमको motion in a straight line में, हमारा जो motion in a straight line third chapter चल रहा है उसमें ओनली टू डायरेक्शंस ही हमें पढ़ना है, that is plus positive and negative. ठीक है, आगे के लेक्चर में हम वेक्टर quantities पढ़ेंगे, बट इसमें क्या करना है आपको ओनली डायरेक्शन के लिए दो ही डायरेक्शन, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव डायरेक्शन। तो अब हम अपवर्ड डायरेक्शन या डाउनवर्ड डायरेक्शन, किस डायरेक्शन को पॉजिटिव लें, किस डायरेक्शन को नेगेटिव लें, ठीक है, या फिर हम हमारे पास जो वेरिएबल्स हैं उन्हें हम किस तरह से साइन वाइज डिवाइड करें। ठीक है, तो एक पर्टिकुलर कन्वेंशन है जो कि आपको लर्न करना है। आप अगर अर्थ से, ये आपका अर्थ है, अर्थ से आप अपवर्ड डायरेक्शन में गए तो आपको velocity क्या लेनी है, velocity जो टू velocity है, मींस इनिशियल और फाइनल velocity, दोनों को क्या लेना है आपको, पॉजिटिव। ठीक है, कब? जब अपवर्ड डायरेक्शन में गए आप। एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन में गए then velocity आपको नेगेटिव लेना है। ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव लेना है, कब? जब डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो आप। एंड displacement, सो displacement आपका वही अपवर्ड डायरेक्शन में पॉजिटिव होगा, ठीक है, एस पॉजिटिव होगा, एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन में एस की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। बट acceleration की बात करें, क्योंकि acceleration जो है वो हमेशा टुवर्ड्स द अर्थ होगा। ठीक है, किस डायरेक्शन में होगा? हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, टुवर्ड्स द अर्थ है, क्योंकि acceleration due to gravity work करेगा यहाँ पर। ठीक है, तो g की वैल्यू को आप हमेशा हमेशा क्या लेंगे, नेगेटिव। ठीक है, मीन्स ये जो आपका acceleration है ए के प्लेस पे आप माइनस जी पुट करेंगे एवरी प्रॉब्लम्स में, आपके एवरी क्वेश्चंस में ए की प्लेस पे आपको माइनस जी वैल्यू पुट करना है। ठीक है, और जी की वैल्यू टेन भी हो सकती है, नाइन पॉइंट एट भी हो सकती है। क्लियर है, ये चीजें क्लियर है। अब हम करने जा रहे हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है an object is thrown in vertically upward. ठीक है, मीन्स आपका एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये आप अर्थ पे खड़े हैं। अब अर्थ पे खड़े होके आपने एक ऑब्जेक्ट को वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में, अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो किया। ठीक है, देन आपको कैलकुलेट करना है the time to reach maximum height. ठीक है, मीन्स टाइम आपको कैलकुलेट करना है and the maximum height, maximum height calculate करना है। ठीक है, तो इनिशियली जब आप इस ऑब्जेक्ट को, ये आपका सपोज एक ऑब्जेक्ट है, जब आप एक ऑब्जेक्ट को अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो करेंगे तो उसमें आपको कुछ velocity होगी। ठीक है, मीन्स आपकी जो इनिशियल velocity है u, वो आपकी u है और वो क्या है, पॉजिटिव है, क्योंकि आप अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो कर रहे हैं। ये जो न्यूमेरिकल वैल्यूज है वो नहीं दी हुई है, तो आप वेरिएबल्स ही यूज करें। U पॉजिटिव, ये इनिशियल velocity, और जब मैक्सिमम हाइट पर ऑब्जेक्ट आ जाएगा, मीन्स यहाँ पर आके ऑब्जेक्ट रुक जाएगा और फिर वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में वापस अर्थ की तरफ आएगा, ठीक है। तो इस पोजीशन पे जो मैक्सिमम हाइट होगी वहां पर उसकी फाइनल velocity ऑब्जेक्ट की जीरो हो जाएगी, ठीक है, फाइनल velocity जीरो हो जाएगी, ठीक है। मीन्स आपने ऑब्जेक्ट को यहाँ से थ्रो किया और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आके उसकी velocity, फाइनल velocity जीरो हुई एंड फिर उस, उस पॉइंट से, उस प्लेस से फिर वो रिटर्न होगा, ठीक है। तो वो जो पॉइंट है और आप जो पॉइंट, इनिशियल पॉइंट चूज कर रहे हैं अर्थ से, उसकी जो displacement है that is the maximum height, यही मैक्सिमम हाइट होगा, ठीक है। इसे आप एस कंसिडर कर लें। बस अब आपको क्या फाइंड करना है, फर्स्ट में टाइम, मीन्स आपने जो एस डिस्टेंस ट्रेवल किया है ऑब्जेक्ट को, वो टाइम क्या होगा, मैक्सिमम हाइट तक पहुंचने में टाइम क्या होगा। सो टाइम के लिए मीन्स फर्स्ट आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप फर्स्ट इक्वेशन यूज कर लें, v is equals to u plus a t। अब यहाँ पर velocity तो पॉजिटिव है, बट, बट, बट acceleration क्या लेना है आपको, हमेशा नेगेटिव, ठीक है। सो इनिशियल velocity, final velocity v is equals to zero है, तो v के प्लेस पे आप जीरो पुट कर दें, ठीक है, जीरो। इनिशियल velocity u है, सो u वेरिएबल ही यूज करेंगे अभी, एंड g के a के प्लेस पे माइनस जी, ठीक है, a हमेशा negative, so minus g and t। यहाँ से g t is equals to u हो जाएगा, सो t को सब्जेक्ट करें, so t is equals to u by g। So maximum height तक पहुंचने के लिए, मीन्स इतना हाइट तक पहुंचने के लिए उसको टाइमिंग कितना लगा, टी, ठीक है, सेकेंड में। सो जो भी न्यूमेरिकल वैल्यूज है पुट करके, जी की वैल्यू को टेन पुट करके आप टी की वैल्यू निकाल सकते हैं। ओके, अब हम second, second problem second B solve करते हैं। द मैक्सिमम हाइट एस जो है वो आपको फाइंड करना है, ठीक है। सो ये आपका ए है और ये आपका बी प्रॉब्लम है। मैक्सिमम हाइट के लिए इक्वेशन कौन सा लें, v और u है इसमें, ठीक है। तो ये इक्वेशन ले लें, थर्ड वाला equation, v v square is equals to u square plus two a s, ठीक है, फाइनल जीरो है एंड इनिशियली u है, okay, minus two g s, okay, so two g s is equals to u square हो जाएगा एंड मैक्सिमम हाइट एस की वैल्यू ही आपको फाइंड आउट करनी है, सो एस को सब्जेक्ट बना लें, so u square upon two g, that is your answer, ठीक है। ये आपका मैक्सिमम हाइट हुआ, मतलब इतनी हाइट तक आपका ऑब्जेक्ट जाएगा और फिर वो वापस रिटर्न बैक हो जाएगा अर्थ पे, ठीक है, ग्राउंड पे।
क्लियर है ये दो, दोनों चीजें आपकी, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल करते हैं जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यूज हैं। देखिए आपके पास एग्जाम्पल है, a ball is thrown vertical upward with a velocity, ठीक है। एक बॉल है जो कि वर्टिकली अपवर्ड थ्रो की जाती है एंड उसकी जो velocity है, इनिशियल velocity है, that is 20 metre per second from the top of the multi storey building, ठीक है। एक बिल्डिंग है, पहले आप एक बिल्डिंग बना दो, ठीक है। ये आपकी क्या है, एक बिल्डिंग है। अब बिल्डिंग से बिल-, बिल्डिंग की जो हाइट है दी हुई है, देखो building, the height of the point from where the ball is thrown is 20 metre, ठीक है। मीन्स बिल्डिंग की हाइट जो है वो 25 मीटर दिया हुआ है, ग्राउंड से 25 मीटर तक जो हाइट है वो बिल्डिंग की है, और बिल्डिंग से ऊपर आप खड़े होके फिर बॉल को क्या कर रहे हैं, थ्रो कर रहे हैं वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। मतलब यहाँ पर आप खड़े हो गए और अब आपने बॉल को थ्रो किया। बॉल की इनिशियल velocity u जो है वो कितनी है, 20 मीटर पर सेकेंड। ये अपवर्ड डायरेक्शन में है तो ये पॉजिटिव होगी, ठीक है। अब बॉल यहाँ तक मैक्सिमम हाइट तक जाके उसकी जो फाइनल velocity है वो जीरो होती है, तो जीरो, ठीक है। अब देखना यहाँ से यहाँ तक का जो distance है वो आप एस कंसीडर कर लें, ठीक है। ये distance तो आपको पता है 25 मीटर, बट ये distance आपको नहीं पता है, क्लियर। यहाँ से आपको ये जो पॉइंट्स हैं इसमें से हमने ये फिगर आउट कर लिया, ठीक है। अब जो जो चीजें आपको फाइंड आउट करनी है वो देखें। आपको जी की वैल्यू भी 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दी गई है, ठीक है। अब फर्स्ट आपको फाइंड आउट करना है how high will the ball rise, ठीक है, कितनी ऊंचाई तक बॉल राइज करेगी, ठीक है, कितनी ऊंचाई तक बॉल जाएगी। अब ऐसा नहीं बोला है आपको कि ग्राउंड से, ठीक है, किसी पर्टिकुलर प्लेस से नहीं बोला है, मीन्स जहाँ से आपने बॉल को थ्रो किया वहीं से आपको उसके जो मैक्सिमम distance है वो फाइंड आउट करनी है। मीन्स यहाँ से यहाँ तक की distance आपको फाइंड आउट करनी है। ये फर्स्ट वाला हो गया, ए वाला पॉइंट हो गया। सेकेंड पॉइंट में time before the ball hits the ground, ठीक है, जब बॉल यहाँ से थ्रो हुई, यहाँ तक गई, ठीक है, मैक्सिमम हाइट तक, फिर वो अगेन रिटर्न बैक हुई और यहाँ से इस पोजीशन से चेंज होके इस पोजीशन से पार करके वो नीचे तक ग्राउंड तक जाती है। ग्राउंड तक पहुँचने का टाइम क्या है वो आपको नोट करना है, वो आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो वन बाय वन इस क्वेश्चन को करेंगे। देखो इस क्वेश्चन को करने का, उसका क्वेश्चन के लिए जो अप्रोच है आपकी वो किस तरह से लगा है। फर्स्ट है आपका हाइट, यहाँ से यहाँ तक का जो displacement है आप पहले वो फाइंड कर लें, ठीक है। और सेकेंड वाला जो पॉइंट है उसमें टाइम बोल रहा है कि टाइम आप बताओ, बॉल जो है वो ग्राउंड से हिट करे उसके पहले का टाइम, ठीक है, मतलब यहाँ तक वो बॉल आए, रिटर्न बैक होके बॉल यहाँ ग्राउंड तक आए, उसके पहले का टाइम आपको नोट करना है। तो यहाँ से यहाँ तक बॉल का जो टाइम है आप पहले वो निकाल सकते हैं और उसके बाद में फिर बॉल का यहाँ से इस पॉइंट से नीचे तक का, ठीक है, वैल्यूज को पुट आउट करके टाइम निकाल सकते हैं और दोनों टाइम को ऐड कर दीजिए। ठीक है, इतना टाइम यहाँ से यहाँ तक गया और फिर अगेन वो यहाँ से यहाँ तक आया, तो ये टोटल टाइम को ऐड कर दीजिए तो आपका टाइम आ जाएगा। ठीक है, time before the ball hits the ground आ जाएगा। ठीक, चलिए करते हैं इसे, फिर आपको क्लियर होगा। फर्स्ट आप पहले हाइट फाइंड कर लीजिए। ठीक है, तो हाइट के लिए आप equation v is equals to u plus a t, u plus a t, ये तो टाइम के लिए है, कौन सा u plus A T, यहाँ पे हाइट नहीं है तो हाइट के लिए अगेन दूसरा इक्वेशन ले लो। ठीक है, ये ले लो v square is equals to u square plus two a s. ये क्यों लिया, क्योंकि देखो आपके पास इनिशियल velocity है, फाइनल velocity है और displacement आपको फाइंड आउट करना है। जी की वैल्यू तो आपको पता ही है, ए के प्लेस पे माइनस जी पुट करना है। ठीक है, सो वी, वी के प्लेस पे आप जीरो पुट कर दें। ठीक है, क्योंकि फाइनल velocity जीरो है, यू क्या है ट्वेंटी और अपवर्ड डायरेक्शन में मीन्स पॉजिटिव। ठीक है, ट्वेंटी तो ट्वेंटी का स्क्वायर हो जाएगा एंड यहाँ पर टू इंटू ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू है टेन बट माइनस टेन। ठीक है, ए के प्लेस पे आप माइनस जी पुट करेंगे और जी की वैल्यू होती है टेन और एस, एस आपको फाइंड आउट करना है। क्लियर, ओके, चलिए यहाँ से two into ten into S हो जाएगा। ओके, ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, तो यहाँ से ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल आउट हुआ, सो आपके पास एस की वैल्यू हाइट जो आई वो ट्वेंटी मीटर आई। ठीक है, मीन्स इतनी हाइट आपकी आई है ट्वेंटी मीटर, तो टोटल हाइट आप फाइंड आउट कर सकते हो twenty plus twenty five forty five. ठीक है, ग्राउंड से यहाँ तक की जो distance है या मैक्सिमम हाइट है वो फोर्टी फाइव मीटर है। क्लियर, ओके, हमने फर्स्ट वाला जो ए पॉइंट है वो फाइंड आउट कर लिया। अब second, time before the ball hits the ground. ठीक है, ग्राउंड को हिट करने के पहले का टाइम बताना है आपको। सो फर्स्ट आप यहाँ से यहाँ तक का टाइम नोट कर लें और फिर यहाँ से इस पॉइंट, पॉइंट हम पॉइंट बता देते हैं, जैसे ए से बी पॉइंट गए, ठीक है, ए से बॉल को आपने थ्रो किया बी पॉइंट तक और बी पॉइंट से वो रिटर्न बैक हो गई सी पॉइंट, सी पॉइंट आपका ग्राउंड है। ठीक है, तो ए से पहले बी का टाइम नोट कर ले, ठीक है, टाइम फाइंड कर ले, then B से सी का टाइम फाइंड आउट कर ले और दोनों को ऐड करते हैं तो आपका टोटल टाइमिंग आ जाएगा। ठीक है, तो हम क्या करें अब टाइम नोट करने के लिए, इतना जो distance है उसके लिए टाइम नोट करने के लिए क्या करें, कौन सा इक्वेशन पुट करें इसमें, जिसमें यू भी हो वी भी हो, ठीक है। So v is equals to u plus a t, यहाँ से आप टाइम नोट कर सकते हैं, ठीक है, टाइम फाइंड कर सकते हैं। V की वैल्यू इनिशियली फाइनली जीरो है और इनिशियली क्या है ट्वेंटी, और अपवर्ड डायरेक्शन में है इसलिए पॉजिटिव लेना है आपको। And A is minus g, ठीक है, minus g means ten, t, t की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। So ten t is equals to twenty, so t is equals to, t की वैल्यू यहाँ से आई आपके पास में टू सेकेंड, ठीक है। मीन्स बॉल जब ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गई तो उसको टू सेकेंड टाइम लगा। ओके, अब हमें बी से सी तक जो टाइम है वो नोट करना है। तो बी से सी तक जाने के लिए आप distance, जो टोटल distance है वो फोर्टी फाइव है, मीन्स एस की वैल्यू क्या है फोर्टी फाइव मीटर, ठीक है। अब देखो किसी भी ऑब्जेक्ट को, जैसे मैंने, मेरे पास ये, ये हमारा अर्थ है, ये वाला आपका सरफेस है, आपने अर्थ नोट कर लिया और कुछ हाइट पर यहाँ पे आपकी बॉल है, ठीक है। अब यहाँ से ये जो है आपका इनिशियल velocity बॉल की क्या हो जाएगी, initial velocity means u is equals to zero हो जाएगा जब आपने बॉल थ्रो किया नीचे, जैसे उसको रिलीज किया, ठीक है। जब वो ग्राउंड से टच करेगा उसके जस्ट पहले की जो velocity है वो आपकी फाइनल velocity हो जाएगी और वो velocity v is equals to हो जाएगी ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। एंड velocity जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में, मीन्स आप ऑब्जेक्ट को रिलीज कर रहे हैं और ऑब्जेक्ट डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, मीन्स velocity नेगेटिव हो जाएगी। क्लियर है। अब इन वेरिएबल्स को और जी की वैल्यू जो है, ए की वैल्यू माइनस जी, ठीक है, और माइनस जी की वैल्यू क्या होती है ten, so ten metre per second square. ये इन वेरिएबल्स को लेके आप इक्वेशंस में पुट कर दीजिए तो आपको टाइमिंग की वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है। क्या होगा, S is equals to U T plus half A T square. Okay, U क्या है, यस, एक और इंपॉर्टेंट थिंग, displacement जो है वो नीचे की तरफ है, सो यहाँ पर नेगेटिव होगा। ये चीजें आपको ध्यान रखना होगी कि आप displacement को पॉजिटिव ले रहे हैं या नेगेटिव, क्योंकि बॉल को आपने डाउनवर्ड डायरेक्शन में थ्रो किया तो displacement भी डाउनवर्ड होगा, ठीक है। सो माइनस होगा यहाँ पे माइनस फोर्टी फाइव, ठीक है। यू की वैल्यू क्या हो गई जीरो, एंड ए की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी माइनस जी, ठीक है, माइनस जी, तो माइनस आगे लिख दिया मैंने, okay, minus forty five and one by two minus g की वैल्यू हो जाएगी टेन, यहाँ टी स्क्वायर, ठीक है, माइनस से माइनस कैंसिल, यहाँ टू से फाइव, ठीक है, एंड And five t square is equals to forty five हुआ, ठीक है। So t equals to forty five upon five, five nine ज़ा forty five and here t is equals to under root nine. So t की वैल्यू आएगी प्लस माइनस थ्री, ठीक है, under root nine means three, so plus minus three. तो टी को, समय को आप पॉजिटिव ले या नेगेटिव, टाइम हमेशा पॉजिटिव होता है, हमेशा आपको पॉजिटिव वैल्यूज लेनी है। Okay, so t is equals to हुआ थ्री सेकेंड। तो जब बॉल ने A to B distance travel किया तब बॉल को टाइम लगा टू सेकेंड, एंड जब बॉल ने बी टू सी ट्रेवल किया तब थ्री सेकेंड लगा टाइम। तो टोटल टाइम इस जर्नी का A to B and B to C total जो टाइमिंग है वो आपका T one T two consider कर लें, ठीक है। दोनों टाइम को आपको ऐड ही करना है, means two second plus three second दोनों को ऐड ही करना है, तो टोटल आपको टाइम फाइव सेकेंड लगा, ठीक है। आपने ये मेथड ले लिया, ठीक है। एक और अप्रोच है जिससे आप इस बी पॉइंट को और भी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या किया हमने, हमने सिर्फ इनिशियल और फाइनल पॉइंट कंसीडर किया, ठीक है। हमारा इनिशियल पॉइंट क्या है ये, और फाइनल पॉइंट क्या है ये, ओके। अब देखो इनिशियली जो velocity है आपकी वो क्या है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड, और प्लस है तो प्लस ही करना है आपको, ठीक है। जो velocity है आपको initially velocity twenty metre per second, twenty metre per second. अब displacement जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि बॉल जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, तो displacement क्या है ट्वेंटी फाइव। यहाँ से आपको सिर्फ A to C, A to C ही लेना है अभी आपको, ठीक है। तो टोटल टाइम आ जाएगा आपको। बॉल की जो जर्नी है वो A to B and B to C, तो बॉल का जो इनिशियल पॉइंट है वो ए होगा एंड फाइनल पॉइंट होगा सी। सो हम बॉल की टोटल जर्नी का टाइम फाइंड आउट करने के लिए इनिशियल और फाइनल पॉइंट को कंसीडर कर सकते हैं और उसके थ्रू हम आंसर ला सकते हैं, ठीक है। कैसे कर सकते हैं, तो मैंने वही बोला, initial velocity twenty metre per second है, क्लियर है, यस। displacement क्या हुआ ए टू सी का twenty five, twenty five metre, yes, पर displacement डाउनवर्ड डायरेक्शन में, सो नेगेटिव, ओके यस। तो अब हम एक जो हमारा फॉर्मूला है, एक जो इक्वेशन है वो यहाँ पर पुट कर दीजिए, ठीक है। ए की वैल्यू का माइनस जी कंसिडर करना है और minus ten metre per second square. So S is equals to U T plus half A T square, यही आपको फॉर्मूला यूज करना है यहाँ पर, ठीक है। एस की वैल्यू क्या है minus twenty five and U की वैल्यू प्लस ट्वेंटी, ठीक है, twenty, T and T, yes, one by two G, A की वैल्यू माइनस जी, ठीक है, minus g means minus ten, तो माइनस यहाँ पे मैंने आगे लगा दिया पहले ही सही, एंड ये टी स्क्वायर, ठीक है, ये टू से कैंसिल हो जाएगा फाइव, ओके।
So minus twenty five and इससे इन इन वैल्यूज को आप एल एच एस में ले आए, minus twenty t and plus five t square. Okay, five से डिवाइड कर दीजिए। So here t square minus four t and minus five, ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। इसे सॉल्व करेंगे। सो टी स्क्वायर, यहाँ पर मैं इसे फोर टी को फाइव टी प्लस टी लिख सकती हूँ, क्योंकि minus five and plus one क्या हो जाएगा, माइनस फोर, और दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो माइनस फाइव आ रहा है। ठीक है, ये सब मैथ्स की जो बेसिक चीजें हैं वो। एंड हाँ, यहाँ t and minus five. Okay, चलिए यहाँ से t common, so t minus five and one common, so t minus five. So आपके पास टू वैल्यूज मिली, t minus five and t plus one. Okay, so t plus one से तो माइनस वन सेकेंड होगा, तो वो तो पॉसिबल नहीं है। मीन्स आपको t is equals to five second ये टाइम हुआ। ठीक है, तो इस इक्वेशन से, इस अप्रोच से भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? आपको सिर्फ इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को कंसिडर करना है। ठीक है, और ये, ये वाला जो अप्रोच है ये भी आप ले सकते हैं, ए टू बी का है and then B to C. Okay, I hope आपको ये टू एग्जाम्पल्स क्लियर हुए होंगे। ठीक है, पहले तो हमने सिंपल ही किया वेरिएबल्स लेके, एंड सेकंड वाला जो अभी, अभी जो हमारा एग्जाम्पल्स हैं वो हमने नंबर न्यूमेरिकल वैल्यूज लेकर किया सॉल्व। ओके, ओके, आज का लेक्चर हम यहीं एंड करते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम रिलेटिव velocity के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है, जो कि हमारा लास्ट लेक्चर होने वाला है इस चैप्टर का। और मैंने पहले भी बताया है कि आपको इन सभी चैप्टर्स के Numericals भी मिलेंगे, बट पहले सभी चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं, उसके बाद में वन शॉट वीडियो में सारे Numericals, अ, जो भी एनसीईआरटी में है सभी Numericals हम लोग करेंगे। ठीक है, so stay tune with NPC and जल्दी ही चैप्टर फोर, चैप्टर फोर वेक्टर्स आने वाले हैं। Okay, bye bye, take care and please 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 support me. Okay.